हरे कृष्णा। लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने बात करी थी, जो बहुत ही फेमस कोट था कि भाई कर्म के ऊपर ध्यान देना और फल के ऊपर ध्यान नहीं देना है, ठीक है, कर्मण्येवाधिकारस्ते वाला, उसके ऊपर हमने डिटेल में चर्चा करी थी। तो जाते जाते हम लोगों ने जहाँ पे कंक्लूड करा था, तो लास्ट में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आई। हमने देखा था कृष्ण भगवान ने अर्जुन से कहा कि तुम कछुए की तरह अपनी इंद्रियों के ऊपर कंट्रोल रखो। जैसे कछुआ कभी भी बाहर जब टेम्पटेशंस होते हैं, जब भी कुछ ऐसी दिक्कत होती है, तो जिस प्रकार से कछुआ अपने आप को सिकोड़ लेता है जब उसे लगता है कि यार मामला गड़बड़ हो सकता है, तो उसी तरीके से हमें भी अपनी इंद्रियों को सिकोड़ के, अपने मन को सिकोड़ के एक जगह पे शांत चित होकर बैठना चाहिए, तभी हम बड़ी तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठा कि क्या हम लोग फोर्सफुली कंट्रोल करें इच्छाओं को? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जनरली क्या होता है, जब भी हम कोई भी चीज़ करने जाते हैं तो हम सोचते हैं कि यार अच्छा ठीक है, हमारा मन भटकेगा, मैच चल रहा है बाहर और हमारा मन लगा रहेगा, तो हम फोर्सफुली कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे कृष्ण भगवान अर्जुन से कहते हैं कि अगर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताते हैं, वो कहते हैं फोर्सफुली अगर इच्छा को रोका जाएगा तो इच्छाओं को तो तुम रोक सकते हो पर मन को नहीं। यानी कि अगर कोई बंदा जो है वो फोर्सफुली मेडिटेशन करने बैठ भी जाए कि चलो ठीक है यार, मोदी जी ने कहा है, योगा दिवस है, कोई भी ऐसा मैटर है, लेकिन उसका अगर मन कंसंट्रेटेड नहीं होगा तो मन विचलित रहेगा, और मन अगर विचलित रहा तो इच्छाएं भले ही वो कंट्रोल कर ले, लेकिन अगर मन को कंट्रोल नहीं करा, मन उसका लगा रहा उस चीज़ में, तो वापस से हम लोग उसी फेज़ में पहुंच जाएंगे। जैसे आपने बहुत बार देखा होगा, बहुत सारे लोग जिम को ज्वाइन करते हैं, है ना, वो क्या करते हैं, उन्हें बर्गर बहुत पसंद होता है, लेकिन जब वो जिम करने जाते हैं तो वहाँ पे उन्हें समझाया जाता है कि भैया बर्गर नहीं खाना है आपको, हेल्दी खाना खाना है, हेल्दी डाइट लेनी है, सुबह जल्दी उठना है और प्रॉपर एक्सरसाइज करनी है। वो कहते हैं ठीक है। तो वो क्या करते हैं, फोर्सफुली बर्गर को छोड़ देंगे, चिकन खाना छोड़ देंगे, केएफसी जाना छोड़ देंगे, मैकडी नहीं जाएंगे, कोल्ड ड्रिंक नहीं पियेंगे, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि उनका मन नहीं हटता है। तो हुआ क्या कि मन नहीं हटा। अगर मन नहीं हटा तो थोड़े दिन बाद क्या होता है, आप देखोगे दो तीन महीने बाद जैसे ही वो जिम छोड़ते हैं, जैसे ही वो दो तीन महीने होते हैं या अपनी करंट सिनारियो से बोर होते हैं, वो तुरंत ही वापस से वही सब चीज़ें खाने लगते हैं। और क्योंकि उन्होंने दो महीने से नहीं खाया होता है तो और चपक के खाते हैं, मतलब और ज़्यादा खाते हैं। उससे क्या होता है कि जितना उनका वजन था उससे ज़्यादा वजन वो दोबारा रिगेन कर लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो मैसेज है जो हमें समझना चाहिए कि अगर हम मन नहीं हटा तो है, और अगर मन लगा रह गया वहीं पर तो हैबिट्स हमारी वही रहेंगी, और अगर हैबिट्स वही रह गई तो कुछ नहीं बदलेगा। हो सकता है तुम दो महीने बहुत अच्छा पढ़ो, लेकिन आपको एक बात याद रखना है, ये जो तैयारी है, जो श्रीमद् Bhagavad Gita जो तुम्हें तैयार कर रही है ना, भगवान कृष्ण वो लॉन्ग रन के लिए तैयार कर रहे हैं, दो महीने की मेहनत के लिए तैयार नहीं कर रहे वो। वो यहाँ पे जो अर्जुन के थ्रू हम लोगों को जो मैसेज देना चाह रहे हैं, वो लॉन्ग लाइफ कैसे एक बड़ी तैयारी करनी, बड़ी जीत की तैयारी करनी है, उसके ऊपर उनका ध्यान है कि पूरी लाइफ को ही साथ देना है, पूरी लाइफ को तैयार करना है कि कुछ बहुत बड़ा अचीव करा जा सके लाइफ में। तो ये जो चीज़ें हैं ना, इनके लिए ये ज़रूरी है कि केवल हम इच्छाओं को फोर्सफुली ना रोकें। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग जब छोटे थे, आप लोग के साथ भी ऐसा होता होगा, जैसे मैं अपनी बताऊं तो मुझे जैसे क्रिकेट मैच बहुत पसंद था। तो अब होता क्या था कि मान लेते हैं क्रिकेट मैच आ रहा है, अब क्रिकेट मैच अगर वनडे की बात करें, पहले टी ट्वेंटी इतना नहीं आता था, वनडे ज़्यादा रहता था अपने स्कूल टाइम पे, तो हमारा ध्यान लगा रहता था कि यार वनडे मैच चल रहा है। वनडे मैच का मतलब समझ रहे हो कि तुम्हारे नौ दस घंटे चले गए। अब अगर तुम्हारा मन नहीं हटा और तुम फोर्सफुली पढ़ने बैठ गए तो उस दिन कुछ समझ में नहीं आता था। ये सबके साथ ऐसा होता होगा, हमें कुछ भी समझ में नहीं आता है, हमारा ध्यान वहीं लगा रहेगा कि हाँ अब लग रहा है कोहली ने, कोहली क्या उस समय सचिन वचिन रहते थे तो सचिन ने ये मार दिया होगा, इतना बढ़िया मैच चल रहा है, तो हमारा ध्यान क्या रहता था वहीं रहता। जैसे हमारे टाइम पे शक्तिमान आता था, तो शक्तिमान अगर आता है और हमें एक घंटे का शक्तिमान आता था, अब वो टाइम जो होता था कभी-कभी मंडे को पेपर होता था, संडे को आता था, तो भाई उसको देखना, अगर नहीं देखोगे तो मन वहीं लगा हुआ है। तो भले ही हमने ये आपने बहुत सारी चीज़ों में ऐसा एक्सपीरियंस किया होगा, कोई भी चीज़ जो तुम, तुम्हारा मन अगर तुम नहीं हटा पाए उस चीज़ से, केवल ज़बरदस्ती तुमने इच्छाओं को कंट्रोल करा, तो वो तुम पे हावी हो जाएंगी चीज़ें और तुम जो कर रहे होगे उसमें कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे जो है कृष्ण भगवान एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कहते हैं अर्जुन से। वो कहते हैं कि हे अर्जुन, जिसको बड़े जलाशयों की प्राप्ति हो जाती है ना, वो छोटे कूपों में उसकी कोई दिलचस्पी नहीं रह जाती। यहाँ पे बहुत ही पावरफुल मैसेज है जो कृष्ण भगवान अर्जुन से कहना चाहते हैं। इसको मैं कई तरीके से सिनारियो में समझाऊंगा क्योंकि it is one of the best message. Pond का मतलब क्या हुआ और कूपों का मतलब क्या हुआ? कूप का मतलब हो गया जहाँ पे कुएं जो होते थे, जहाँ पे थोड़ा सा पानी मिलता है, है ना। और पॉन्ड का मतलब बहुत बड़ा जलाशय है, मतलब खूब सारा पानी है। तो भगवान यहाँ पे कह रहे हैं कि अर्जुन, जिसको बड़े चीज़ों की, बड़े पॉन्ड की तला प्राप्ति हो जाती है, उसके छोटे कूपों में कोई इंटरेस्ट नहीं रहता। इसका मतलब क्या हुआ कि जिनको ये समझ में आ जाता है कि ये बड़ा रोल प्ले करेगा मेरी लाइफ में, जो आज में जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे इसी को हम लोग मैच्योरिटी भी कहते हैं। धीरे धीरे हमारे सामने मैच्योरिटी आती है हम लोग के अंदर अलग अलग स्टेजेस पे। फॉर एग्जांपल छोटे अगर हम लोग होते हैं क्लास में तो हम लोग फर्स्ट रैंक लाने के लिए लड़ रहे होते हैं, है ना। लेकिन धीरे धीरे हमें समझ में आता है आ, कि भाई फर्स्ट रैंक से ज़्यादा ज़रूरी है, क्लास में फर्स्ट रैंक लाने से ज़रूरी है कि हम इंडिया लेवल पे अच्छी रैंक लाएं। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जब ए आई ट्रिपल ई का एग्ज़ाम या हम लोग के टाइम पे होता था या जेई का एग्ज़ाम होता है, तो हमें समझ में आ जाता है कि क्लास में टॉप करना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, अगर हम इंडिया में टॉप करते हैं तो उसकी वैल्यू ज़्यादा है। तो यहाँ पर ए आई ट्रिपल ई या आई I T का एग्ज़ाम जो हुआ वो हो गया बड़ा जलाशय, और जो क्लास हो गया वो हो गया वेल, यानी कूप हो गए। समझ में आई? तो अब क्या होगा, अब हम ना अब हमें मन, जब हम हमारा मन जब फोकस हो जाएगा कि हाँ ये बड़ा जलाशय है, तो हम अब छोटी चीज़ों के प्रति हमारे अंदर कोई दिलचस्पी नहीं रह जाएगी। जैसे आपने देखा होगा छोटे बच्चे कोई चीज़ पे लड़ रहे होते हैं, तो हम लोग की मैच्योरिटी, हम लोग को क्या है, हम लोग के पास बड़े टारगेट्स होते हैं, तो हम लोग कहते हैं अरे यार क्या तुम लोग छोटी छोटी चीज़ों पे लड़ रहे हो, ठीक है। तो हम लोग जब उनको ये समझाते हैं तो ऐसा हम लोग क्यों कर पा रहे हैं? अगर उन लोगों की नज़र से देखो जिस चीज़ पर वो लड़ रहे हैं, तो उनके लिए वो छोटे छोटे जो जलाशय, जो हमारे लिए छोटे जलाशय हैं, उनके लिए वो बड़े बड़े जलाशय उस समय रहे होंगे, है ना। और वो लोग मन नहीं हटा पाए। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्यों मन हटा लेगा? क्योंकि हमें एक बड़े जलाशय की, एक बड़े गोल की प्राप्ति हो गई है, हमें एक बड़ा गोल मिल गया है लाइफ में। तो यही चीज़ हर जगह अप्लाई होती है। जैसे मैं बहुत बार देखता हूँ यूनिवर्सिटी में, जैसे पढ़ाता हूँ बच्चों को, जो यूनिवर्सिटी मेरे से पढ़े हुए उन्हें पता होगा ये बात, जब भी वहाँ पे होता है तो मैं हमेशा कहता हूँ कि यार मार्क्स के लिए मत पढ़ो, तुम अगर सेवन पॉइंट फाइव सी या सेवन पॉइंट फाइव सी जी पी बना के चल रहे हो, सात के ऊपर सी जी पी है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, ये बहुत छोटी चीज़ें हैं, है ना। तुम्हें अगर टारगेट करना है तो किसी गवर्नमेंट एग्जाम सब्जेक्ट की मास्टरी पे टारगेट करो, इंजीनियरिंग सर्विसेज की बुक पे टारगेट करो कि पूरी इंजीनियरिंग सर्विसेज की बुक लगा दी, गेट की प्रीवियस ईयर के चौबीस साल के गेट के पेपर्स लगा लिए, ये एक बड़ा टारगेट है। तो मैं उन्हें ये बात कहता हूँ, लेकिन अगर उनकी नज़र से देखूंगा तो उनके लिए वो जो छोटे-छोटे मार्क्स हैं वो उसमें लड़ते रहते हैं। तो वो क्या है बात, यहाँ पे यही बात हो रही है कि जब जिस समय एक बच्चे को ही समझ में आ जाएगा कि भैया ये जो हम लोग क्लास की रैंक पे लड़ाई लड़ रहे हैं ये कोई ख़ास लड़ाई नहीं है, जब हम इंडिया रैंक पे लड़ रहे हैं तो इंडिया ऑल इंडिया रैंक या ऑल इंडिया एग्ज़ाम हो गया या कोई भी जॉब का जो एग्ज़ाम हो गया, जब हमें जॉब हमें पता चल जाता है कि जॉब एक बहुत बड़ा मैटर है तो उसके सामने फिर हम हर चीज़ छोड़ सकते हैं। अगर एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेता हूँ मैं खेल से, जैसे सबको छोले भटूरे खाना पसंद है, बहुत ही इंटरेस्ट, बहुत ही पसंद है सबको, विराट कोहली को भी बहुत पसंद था, है ना, दिल्ली का लड़का है तो उसको पसंद था ये सब चांदनी चौक में जाके छोले भटूरे और ये पराठे पूड़ी खाना। लेकिन जब उसने देखा कि यार टीम इंडिया के लिए उसको लॉन्ग टाइम तक खेलना है तो उसके लिए फिटनेस जो था वो एक बड़ा गोल था, तो उस फिटनेस के सामने उसने अपने इस छोटे गोल को, छोटी जो इच्छाएं थी उनको त्याग दिया। अगर वो अपने आप को फोर्सफुली रोकता कि नहीं मैं छोले भटूरे नहीं खाऊंगा, एक दो महीने बाद वो वापस से वहीं पहुंच जाता। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई बड़ा टारगेट नहीं रहता। उसने क्या करा, अपने आप की जो हैबिट्स थी, जो छोले भटूरे खाने का जो मज़ा था, वो उसके लिए उसको कुआं बना दिया और टीम इंडिया के लिए लॉन्ग टाइम तक खेलने को उसने जलाशय, बड़ा जलाशय, पॉन्ड की तरह स्थापित करा। तो अब जब उसे बड़ा जलाशय मिल गया तो अब उसका मन वहाँ से हट गया। तो जब भी आपको, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मतलब पर्सपेक्टिव है, इसको आप सोच के देखना, जब भी आपको लगे कि आपका मन किसी छोटी चीज़ की तरफ जा रहा है तो अपने आप को एक बड़े गोल की तरफ, बड़ा गोल दिखाना, एक बड़ा टारगेट अपने आप को दिखाना और बड़ी लड़ाइयाँ लड़ने की तरफ अपने आप को मोटिवेट करना। एक बार अगर बड़ी लड़ाई में तुम्हारा मन लग गया तो तुम छोटी लड़ाइयों में इन्वॉल्व नहीं होगे।
तो यहाँ पे वेल का मतलब जैसा मैंने बताया स्मॉल टारगेट्स, कि जैसे छोटा सा कोई एग्ज़ाम पास करना है या थोड़े से रुपए कमा लेने हैं। पॉन्ड का मतलब हो गया बड़े टारगेट्स, टॉप दी एग्ज़ाम करना, ऑल ओवर इंडिया के लेवल में एग्ज़ाम में टॉप करना हमें, ठीक है, एक बड़ा टारगेट हो गया, है ना। ब्रांड बनना अपने आप को, जो भी तुम कमा रहे हो तुम्हारा जॉब नहीं, तुम्हें एक बड़ा ब्रांड सेटअप करना है। तो होता क्या है कि लाइफ में जब भी हम बड़े टारगेट सेट करते हैं तो हमारी लाइफ की सोच एकदम बदल जाती है। एक बहुत इंटरेस्टिंग ओम स्वामी का एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने ये बात बताई थी कि जब इंसान ना छोटी-छोटी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़ने लगता है तो इसका मतलब क्या है कि उसके जीवन में बड़े टारगेट नहीं है। तो आप देखोगे कि जो भी लोग छोटी लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं, छोटी चीज़ों पे लड़ रहे हैं, छोटी चीज़ों पे बहस कर रहे हैं कि उसने मेरे बारे में ऐसा कह दिया, ये कह दिया, इसका मतलब सिंपल है कि उनके पास लाइफ में ना बड़े टारगेट नहीं है। क्योंकि जिनके पास बड़े टारगेट हैं उनका मन इस चीज़ से बहुत ऊपर उठ चुका है कि यार अरे ठीक है यार, मतलब उनको ज़रा ज़रा से जलाशयों की ना, उनको ज़रा ज़रा से कूपों की ऊपर उनका ध्यान नहीं है। तो बात यही आ जाती सारी बात कि क्या आपके जीवन में पॉन्ड है कि नहीं। अगर नहीं है तो तुम छोटे-छोटे कुओं की लड़ाइयाँ लड़ते रहोगे। तो अपने आप को जब भी आपको लगे कि तुम बहुत छोटी चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहे हो या तुम्हारा मन नहीं हट रहा है, जैसे तुम जिम गए, अब जिम केवल ज्वाइन कर लेना और अपने आप को फोर्सफुली रोकना, देखो यहाँ पे उस चीज़ का आंसर देना हूँ कि हमें ये नहीं खाना है और ये खाना है। अगर तुम ये फोर्सफुली अपने आप को रोकोगे तो क्या होगा, मन तुम्हारा उसी खाने में लगा रहेगा और जैसे ही जिम छोड़ोगे ये सब खाने लग जाओगे एकदम से। लेकिन वहीं पर अगर तुम ये टारगेट करते हो कि मेरे को आ, फिटनेस अपनी मेंटेन करनी है, बेस्ट फिटनेस मेंटेन करनी है, मेरे को किसी पर्टिकुलर एथलीट बेस्ड कंपटीशन में उतरना है, तो वो क्या है ना, वो बड़ा पॉन्ड हो गया, वो बड़ा जलाशय हो गया। तो जब तुम उसको देखोगे तो जो तुम्हारे आ, बर्गर खाने का जो सुख है वो बहुत छोटे से कुएं की तरह दिखने लगेगा एज़ कंपेयर टू द जो तुम बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या बड़े फिटनेस जो भी तुमने सोचा। जरूरी नहीं तुम किसी एग्जाम या किसी फिटनेस के कंपटीशन में उतर रहे हो, तुम ये भी सोच सकते हो कि मेरा टारगेट है कि मुझे 95 ईयर्स तक रहना है, तो उसके लिए मुझे ये छोड़ना पड़ेगा, लॉन्ग रहने, लंबी ज़िंदगी जीने के लिए, है ना। या तुम्हें जब भी ये सब चीज़ें खाने के बाद जो ब्लोटिंग हुई या कोई प्रॉब्लम हुई उसके ऊपर जब तुम ध्यान दोगे, तुम सोचोगे कि मुझे पूरी लाइफ फिट रहना है, तो जब बड़ा टारगेट अपने लिए सेट करोगे तो तुम्हारा मन धीरे धीरे हटने लगेगा। तो यहाँ पर यही बात भगवान बता रहे हैं कि बड़ा जलाशय के ऊपर काम करो। और इसका असर देखने को मिलता है जिनकी लाइफ में बड़े टारगेट होते हैं, आपने देखा होगा वो थोड़े से ज़्यादा पीसफुल रहते हैं, ज़्यादा हैप्पी दिखेंगे, बजाय जिनकी ज़िंदगी में छोटे टारगेट होंगे वो हमेशा डिप्रेस और परेशान और गुस्सा दिखेंगे, क्योंकि क्या होगा कि उन्हें बहुत छोटी-छोटी चीज़ें जो होंगी वो अफेक्ट करेंगी। तो सिंपल सा है, अगर आपको छोटी चीज़ें अफेक्ट कर रही हैं या छोटी चीज़ों पे तुम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो, या कह सकता हूँ मैं छोटी-छोटी चीज़ों के प्रति तुम अट्रैक्ट हो जा रहे हो, टेम्पटेड हो जा रहे हो, है ना, और अपने गोल को, अपने टाइम टेबल को तोड़ दे रहे हो, तो इसका मतलब लाइफ में टारगेट बड़ा तुम ना सेट नहीं कर पाए हो, वो बड़ा जलाशय मिला नहीं है, तुम्हें वो मज़ा नहीं आया है।
एग्ज़ाम में टॉप करने का फ्लेवर तुमने अभी चखा नहीं है, तुमने महसूस नहीं किया है। तो बड़ा जलाशय की तरफ काम करो, बड़ा जलाशय अपने सामने रखो और उसको महसूस करो कि वो जब मिलेगा, जब टीम इंडिया के लिए खेलोगे और लंबे समय तक खेल पाओगे, तभी तुम जाके वो छोले भटूरे का जो सुख है, जो जो मन है वो खा लेने का जो सुख है, उसको छोड़ पाओगे। तो यहाँ पे कृष्ण भगवान ने ये चीज़ समझाई हुई, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जो है हमेशा याद रखनी है, ठीक। नेक्स्ट यहाँ पे आता है कि बड़ा एक इंपॉर्टेंट कन्फ्यूज़न आता है कि एक तरफ कृष्ण कह रहे हैं कि प्रोसेस पर ध्यान दो और फल या टारगेट पर नहीं, लेकिन दूसरी तरफ कृष्ण कह रहे हैं कि बड़े टारगेट की तरफ फोकस करो, जलाशय जिसको मिल गए मतलब बड़ा टारगेट मिल गया, तो ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ आती है। एक्चुअली क्या हुआ, अगर आप श्रीमद् Bhagavad Gita ढंग से पढ़ोगे तो कृष्ण भगवान ने क्या करा कि अर्जुन को जब भी वो कोई चीज़ समझा रहे थे तो वो हमेशा कॉन्ट्रडिक्टरी बात उन्होंने कही। मतलब पहले जैसे शुरुआत में उन्होंने कहा कि आ, कि तुम जो है कर्म निष्काम कर्मयोग के ऊपर कहा, और यहाँ पे एक एक श्लोक आता है इसमें वो कहते हैं कि संन्यास बेटर है कि निष्काम कर्मयोग, तो कृष्ण भगवान कहते हैं कि निष्काम कर्मयोग बेटर है। लेकिन जैसे ही अर्जुन का माइंड सेट हुआ, अच्छा निष्काम कर्मयोग बेटर है तो मैं निष्काम कर्मयोग ही करता हूँ, तभी कृष्ण भगवान ने दूसरा श्लोक बोल दिया कि जो निष्काम कर्मयोग और कर्म संन्यास को अलग अलग मानता है वो बेवकूफ़ है। तो कहने का मतलब ये है कि भगवान का काम यहाँ पे जो कृष्ण भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं, तो अर्जुन को उन्होंने ना एकदम ये नहीं कहा किसी भी श्लोक में कि तू भाई ये तेरे लिए है, तू ये कर ले। शुरुआत में उन्होंने भले ही जब नॉर्मली समझा रहे थे, यहाँ पे एक अच्छा जो टीचर होता है उसका काम होता है कि सारे रास्तों के बारे में जानकारी देना और डिटेल में जानकारी देना, और रास्ते की चॉइस जो है वो पर्टिकुलर स्टूडेंट पे छोड़ देना। तो इसीलिए यहाँ पर कृष्ण भगवान जो हैं वो अर्जुन को हर पर्सपेक्टिव बता रहे हैं। अगर आप किसी को केवल एक पर्सपेक्टिव बताओगे तो और उसको उधर की तरफ धकेल दोगे तो ऐसे में क्या होगा, उसकी नॉलेज बहुत ही छोटी रहेगी। और फिर क्या होगा, जब वो रास्ते पे आप आगे चलोगे तो जब तुम उस रास्ते पे आगे चलोगे और वो नॉलेज तुम्हारी तो है नहीं, वो तुम्हारे गुरु की दी हुई है, तुम्हारे गुरु ने बताया था कि ऐसा कर लो, तो वहाँ जाके तुम जब फंसोगे तो वहाँ कोई नहीं निकाल सकता। इसीलिए एक सच्चा टीचर वही है जो सारे पर्सपेक्टिव बता दे कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करोगे तो ये ये समस्याएं आएंगी, ये ये बेनिफिट है, प्राइवेट कंपनी में चले जाओगे तो ये बेनिफिट है और ये समस्याएं आएंगी। तो तब इंसान जो होगा, जब बच्चा डिसीजन लेगा खुद का, वो डिसीजन बहुत लंबे समय तक उसके साथ टिकेगा, क्योंकि उसको सारे रास्ते पता हैं कि अच्छा इस रास्ते पे ये समस्या है, इस रास्ते पे ये समस्या है। तो इसीलिए कृष्ण भगवान जो है कई बार उन्होंने कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट दिए। उन्होंने पहले कहा कि ये, फिर उन्होंने जब देखा कि अर्जुन एक ही तरफ जाने को मूड बना लिया, तो उन्होंने ये भी, या अर्जुन में उन्होंने आ, देखा होगा कि अर्जुन को लग रहा है कि वो सही है, तो ऐसे में उन्होंने अर्जुन को समझाने के लिए दूसरा रास्ते को भी समझाया। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी पीछे भगवान ने बताया कि भाई कर्म करो और फल की इच्छा मत करो, गोल्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान मत दो, प्रोसेस पे ध्यान दो। लेकिन यहाँ पे भगवान बता रहे हैं कि प्रोसेस पे ध्यान ही तभी दे पाओगे जब तुम्हारे लाइफ में बड़े गोल होंगे। तो इन सबको अगर मैं एक साथ इंक्लूड करूँ तो हमें एक रोड मैप मिलता है। तो क्या रोड मैप मिलता है? तो कृष्ण भगवान ने जो दो जितना अभी तक समझाया उन्होंने, अगर हम बात करें, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम में अगर आप तैयारी कर रहे हो तो थ्री स्टेप का प्रोसेस समझाया गया जो आपको ध्यान रखना है। स्टेप नंबर वन है कि सबसे पहले बड़ा जलाशय ढूंढो, मतलब टारगेट सेट करो, बड़े टारगेट, है ना। दूसरा स्टेप आ जाता है प्रोसेस सेट करो कि उस बड़े टारगेट तक कैसे पहुंचेंगे। तो पहला वाला जो स्टेप है इसमें अभी जस्ट जो मैंने श्लोक लिया है कि जिसमें अर्जुन से कृष्ण भगवान कहते हैं आ, कि जब तुम्हें बड़े जलाशय की प्राप्ति हो जाएगी तो छोटे कूपों में तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं रहेगा। तो जब तुम बड़ा टारगेट सेट कर लोगे तो जो छोटे छोटे टारगेट है ना कि पड़ोसी से ज़्यादा पैसे कमाने हैं या पड़ोसी को परेशान करना है या तुम्हारे क्लास में टॉप करना है, ये सब छोटे टारगेट लगने लगेंगे, ठीक है। दूसरा हो गया प्रोसेस सेट करो कि कैसे वहाँ तक पहुँचोगे, इसका एक प्लान बनाओ। स्टेप नंबर थ्री में आ जाता है कर्मण्येवाधिकारस्ते वाले पे कि एक बार जब तुमने प्रोसेस सेट कर लिया, अब टारगेट को भूल जाओ, अब प्रोसेस पे काम करो और रिजल्ट जो होंगे वो बाई प्रोडक्ट होंगे, ठीक है। समझ में आ रही बात ये? तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं कि सबसे नंबर सबसे पहला क्या है, बड़ा जलाशय का टारगेट सेट करना, ठीक है। तो बड़ा जलाशय वर्ल्ड कप हो गया। स्टेप नंबर टू है कि हमें प्रोसेस सेट करना कि हम कैसे इस वर्ल्ड कप को जीतेंगे। तो उसके लिए हमें प्रोसेस में क्या होगा, प्रैक्टिस करेंगे हम प्रॉपर हर शॉट की और प्लानिंग करेंगे कि इस बॉलर को कैसे टैकल करना है, फास्ट बॉलर को ऐसे टैकल करना है, पाकिस्तान के जो बॉलर हैं उन्हें इस तरीके से ठुकाई पिटाई करनी है, ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स हैं, फील्डर्स हैं, ऐसे करना है। तो प्रोसेस सेट करा, उसमें हमने क्या करा, उस प्रोसेस के हिसाब से हम प्लान करेंगे और प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे, फील्ड पर प्रैक्टिस करेंगे। And then step number three, जो हमने प्लान सेट करा था उसी के ऊपर फोकस करेंगे और उसको इम्प्लीमेंट करते चले जाएंगे। तो आपने देखा होगा ऑस्ट्रेलिया वाले हमेशा कहते हैं, कभी भी आप अच्छा अगर किसी टीम का इंटरव्यू सुनोगे तो वो लोग कहते हैं कि हाँ हमारे पास एक प्रॉपर प्लान हमने सेट करा हुआ है, उस प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे टीम पे, फील्ड पे। तो बिल्कुल यही है। तो स्टेप नंबर थ्री क्या है कि जो तुमने प्रैक्टिस करना है, जो प्रोसेस तुमने बनाया है, उस प्रोसेस के अकॉर्डिंग वहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? ऐसा ही आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम कारगिल के युद्ध की बात करें तो कारगिल में भी हमने टारगेट सेट करा कि भाई हमें ये ये पहाड़ियाँ हैं, इनके ऊपर अपने जो पाकिस्तानी जो आतंकवादी घुस आए हैं उनको मार के भगाना है वहाँ से, है ना। और वहाँ पे क्या करना है हमें, वहाँ पर हमें अपने इंडियन आर्मी के लोग सेट करने हैं। तो ये बड़ा टारगेट हो गया। सेकंड था set the process. Process set करा गया कि भैया कैसे हम जाएंगे इतनी ऊंची पहाड़ी जहाँ से फायरिंग हो रही, तो हमने एक प्रॉपर प्रोसेस सेट करा कि ये वाला रास्ता लेंगे, इतने दो टुकड़ियाँ बनाएंगे और ऐसे ऐसे चलेंगे। एंड then third one क्या है, फॉलो द प्रोसेस. अब हमने ये नहीं देखना है कि हम ऊपर पहुंचे या वो लोग मरे नहीं, हमें बस फोकस करना है अपने प्रोसेस पे। जब हम प्रोसेस को इम्प्लीमेंट करेंगे ऑन द फील्ड तो अल्टीमेटली गोल हमें मिल जाएगा। तो याद रखना है जब तुम प्रोसेस पे काम करते हो तो गोल जो होता है वो बाई प्रोडक्ट होता है।
समझ में आ रही? अगर आप स्किल पे काम कर रहे हो, अपने आप को काबिल बना रहे हो, तो या मान के चलते तुमने एग्ज़ाम की प्रैक्टिस कर रहे हो, फॉर एग्जांपल किसी जॉब की तैयारी कर रहे हो, तुम लगातार अपने सब्जेक्ट्स को स्ट्रांग बनाते जा रहे हो, तो कोई ना कोई दिन एग्ज़ाम ज़रूर निकलेगा तुम्हारा। जेई निकले, यूपीसीएल निकले, कोई नहीं निकलेगा तो प्राइवेट कोई कंपनी बहुत अच्छी जगह तुम्हें हायर कर लेगी। तो अगर आपने प्रोसेस बढ़िया सेट करा हुआ है कि हाँ मेरे को डेली करना है, मेरे को ईएस के एग्ज़ाम्स के प्रीवियस ईयर लगा लेने हैं सारे, इतनी अच्छे सब्जेक्ट्स, ये दस सब्जेक्ट को बिल्कुल स्ट्रांग बना लेना है, तो अगर तुम सब्जेक्ट सीख लोगे तो एग्ज़ाम निकलना बाई प्रोडक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही बात है? तो ये चीज़ जो थी इसको भगवान ने इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो। क्लियर हो गया होगा यहाँ पे, आई होप आपको समझ में आ रहा हो जो मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे इसको प्रोसेस समझ में आ गया। तो सबसे पहला स्टेप टारगेट सेट करो, प्रोसेस सेट करो एंड देन टारगेट को भूल जाओ और प्रोसेस पर फोकस करो। टारगेट जो होगा वो बाई प्रोडक्ट होगा। नेक्स्ट यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो एक बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक था, यहाँ पे कृष्ण भगवान समझाते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्ट्रक्शन साइकिल के ऊपर बताया है भगवान ने श्रीमद् Bhagavad Gita में। इसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे अगले लेक्चर में, क्योंकि ये पूरी की पूरी जो साइकिल है बहुत इंटरेस्टिंग साइकिल है और ये समझ लो तुम्हारे पूरे ध्यान दिमाग को खोल के रख देगी, तुम्हारे सारे ज्ञान चक्षु खुल जाएंगे जब आप इसको समझोगे कि कैसे तुम्हारी बर्बादी का स्टार्ट होता है। अगर आप इस साइकिल को समझ गए तो आप कोई भी कभी भी इस डिस्ट्रक्शन साइकिल को अवॉइड कर सकते हो। आपको पता चल जाएगा कि तुम कौन सी जगह पर एग्जिस्ट कर रहे हो। और आपको जान के हैरानी होगी, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो ऐड चलाती हैं वो इसी डिस्ट्रक्शन साइकिल का इस्तेमाल करती हैं, इसी साइकिल का इस्तेमाल करके वो तुम्हें टेम्पटेड करती हैं कि तुम उनका प्रोडक्ट खरीदो। तो इन सब के ऊपर चर्चा करेंगे अगले लेक्चर में। आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। अपनी जो फीलिंग्स हैं वो ज़रूर बताएं, और ये जो, जो भी लोग श्रीमद् Bhagavad Gita पढ़ रहे हैं उनको इस ये मेरे लेक्चर्स को पास करिएगा ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो सके। आपको पसंद आया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं और अपनी फीलिंग्स को कमेंट सेक्शन में ज़रूर एक्सप्रेस करना। तब तक के लिए थैंक यू.